तुम्हारे जाने से नुकसान क्या है। जब एक संगठन जिसकी तुम मान्यता रखते हो, जो तुम्हारे बुद्ध का संगठन है, जब वो टूटा दो टुकड़ों में, तीन टुकड़ों में, चार टुकड़ों में, तो क्या टूटा? तुम्हारा बुद्ध टूटा, तुम्हारा विश्वास टूटा, तुम्हारा धर्म टूटा, कमजोर क्या हुआ?
Sura mere majjapamā daṭṭhānaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
11 फरवरी को संतों का समागम है, सारे संत इनवाइटेड हैं। जिनको सूचना मिली है उनको भी आना है, जिनको सूचना नहीं मिली है उनको भी आना है। सारे संघियों का ये जिम्मेदारी है कि वो अपने पास में जितने भी संत हैं, कबीर संत हैं, रविदासी संत हैं, वाल्मीकि समण हैं, नामदेव हैं, सतनामी हैं, गाडगे वाले हैं, पेरियार वाले हैं, गुरु हरचंद ठाकुर वाले हैं, किसी भी तरह के संत हैं, उन सारे संतों को या जो भी संतों की मान्य है, मान्यता है, पर समण होने चाहिए, ये गारंटी होनी चाहिए। तो ऐसे सारे संतों को, चाहे वो बुद्ध वाले हैं <clears throat> चाहे वो भिक्खुणी है, उन सबको आपने इनवाइट करना है। आपने उनके पास तक जाना है। नहीं जा सकते हैं तो उन तक फ़ोन करना है। नहीं फ़ोन का नंबर है आपके पास तो आप अपने आसपास देखें कि कौन व्यक्ति किस मान्यता को मानता है। उस मान्यता वाले व्यक्ति के पास अपने संत का नंबर, नाम जरूर होगा या कहीं ना कहीं एड्रेस मिल जाएगा, फ़ोन नंबर मिल जाएगा। उनके डेरे हैं, मठ हैं, आश्रम हैं, बिहार हैं, भवन हैं, वहाँ जाना है या उनसे बात करनी है। जब आप उनसे, उनको इनवाइट करेंगे, उनसे बात करेंगे, तो वो कुछ प्रश्न आपसे करेंगे और वो कुछ ऑफर भी आपको करेंगे, कुछ बातचीत भी करेंगे, आपको तोलेंगे भी, आपको परखेंगे भी, आपको जानेंगे भी, आपको समझेंगे भी, वहाँ क्या होगा क्या नहीं होगा ऐसा पूछेंगे भी। वो आपको आना चाहिए। किसी को इनवाइट करते समय पूरी जानकारी देनी चाहिए। संतों का जो समागम है, ये संतों का काम है कि संत अपने सगा-, जो समागम है उसको करते रहें, आपस में मिलते रहें। पर हम बहुत सालों से ऐसा देख रहे हैं कि संतों ने कभी आपस में मिलने के लिए मना नहीं किया। और पहले भी एक संत समागम हुआ जो गुरु रविदास जी ने कराया था और उसमें कुछ संत आए थे।
उससे पहले का जो संत समागम है वो सिद्धार्थ गौतम जो बुद्ध बने थे, उसके बाद उन्होंने साठ बासठ प्रकार के मतों से बातचीत की, अच्छे अच्छे लोगों से तर्क वितर्क किए और एक मत बनाया, एक सहमति बनाई और सारे सारे उसमें विलीन हुए, समागम बना और देश में बड़ी मजबूती आई और एक विचारधारा, एक नाम और एक काम से देश आगे बढ़ा। तो संतों को एक साथ आना चाहिए, पर संत इस बात को कहते नहीं या करते नहीं या सोचते नहीं या उनकी कोई मजबूरी होगी, संत जाने। पर हमको संतों के नाम पर अलग नहीं रहना है, हमें संतों के नाम पर अलग नहीं बटना है। अलग बटने से संतों का तो नुकसान है ही, उससे ज़्यादा संतों के अनुयायियों का नुकसान है। अलग-अलग मतों में हमको नहीं बटना है। जब कहीं पतन होता है तो पतन का कारण सबसे पहला होता है कि उनके टुकड़े, उनके खंड-खंड, उनको विखंडित, उनको अलग-अलग किया जाता है, तब पतन होता है। संयुक्त रूप से कोई जुड़ी हुई चीज़ ठोस होती है, बड़ी होती है, मजबूत होती है। कार के अगर सारे पुर्जे अलग-अलग कर दिए जाएं तो कैसी कार, फिर वो पुर्जे पुर्जे हो जाती है, फिर वो कोई सा पहिया उसमें घूमेगा नहीं, ना ही उसका इंजन चलेगा, वो आपको कहीं भी नहीं ले जा सकती है। पर सारे पुर्जे अगर जुड़ जाएं तो कार बन जाती है। आप 120 किलोमीटर की स्पीड से चलाएं, 150 चलाएं, 160 चलाएं, गड्ढों में चलाएं, सीधी चलाएं, वो आपकी मर्जी। वैसे ही जितने भी समाज में धड़े हैं, जितने भी तरह के लोग हैं, जितने भी प्रकार के मत हैं, जितने भी प्रकार के काम हैं, वो सारे के सारे समाज के पुर्जे हैं। और समण संघ, समण समाज बहुत बड़ा है, इसलिए उसके पुर्जे भी ज़्यादा है, क्योंकि गाड़ी बहुत बड़ी है, पर बेकार है, कोई फ़ायदा नहीं, कोई सवारी नहीं हो सकती जब तक वो पुर्जे अलग-अलग पड़े हुए हैं। तो इनको इकट्ठा कौन करे और इकट्ठा करने का सोच किसका है और क्यों इकट्ठा करे, इस बात पे बहुत दिनों से कसमकस, खींचतान, लड़ाई, विचार चल रहा है। सारे महापुरुषों ने जिन्होंने भी काम किए, व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से, उन्होंने जितनी मेहनत कर सके उन्होंने यही मैसेज दिया, सबको एक होना है, सबको साथ रहना है, ऑर्गेनाइज होना है, भजन करना है। भजन का मतलब होता है संगति सम्मेलन करना है, सम्मिलित होना है, संगत में रहना है, साधु संगत में रहना है, असेंबली करनी है, ऑर्गेनाइज होना है। सबका मैसेज एक ही है। हमारे माँ बाप का भी मैसेज है कि भैया मेरे मरने के बाद या मरते समय जो कहते हैं संग संग रहना, साथ साथ रहना। और संगति का मतलब भी होता है संग संग मिलके गति करें, और संग से ही संग शब्द बना है। साथ साथ रहना, संग संग रहना या संग संग रहना एक ही बात है।
जब तक हम साथ साथ और संग संग साथ नहीं रहेंगे और सारे लोग नहीं रहेंगे, तब तक कार चलेगी नहीं, पुर्जे जुड़ेंगे नहीं। कोई भी पुर्जा चाहे छोटा है या बड़ा है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। इंजन का कोई पुर्जा अगर रह गया, इंजन चलेगा नहीं। बिजली का कोई पुर्जा रह गया, बिजली का डैशबोर्ड चलेगा नहीं। कोई सा टायर रह गया, गाड़ी चलेगी नहीं। किसी में ट्यूब नहीं है, गाड़ी चलेगी नहीं। कोई एक्सल रह गया, गाड़ी चलेगी नहीं। कहीं बॉडी ख़राब होगी उसकी तो गिर जाओगे। छोटी मोटी कमियाँ तो हो सकती हैं, सीट वीट ख़राब है चलो बैठ जाएं, पर मेन मेन जो पुर्जे हैं वो सारे के सारे इकट्ठे होने चाहिए। तो समाज में 6743 जातियों के नाम पे टुकड़े बने, बनाए गए। उनको इकट्ठा करने का काम किया डॉक्टर Ambedkar ने। तीन बड़े बड़े भागों में गाड़ी जोड़ दी, S C, S T, O B C. जब ये S C, S T, O B C बने थे तब तक सब एक ही थे, पिछड़ा, जिनको कुछ ना मिला हो, वंचित लोग। पर जब इनके कुछ कैटेगराइज किया गया, कुछ को कहा गया कि जो जंगल में रहते हैं वो ट्राइब्स माने जाएंगे, जिनके पास ज़मीनें हैं वो बैकवर्ड माने जाएंगे, और जिनके पास ज़मीनें, संसाधन या इज्जत भी नहीं है वो शेड्यूल उनका जो बना वो cast में बना, सारे सारे cast बेसिस पे बने। तो उम्मीद ये थी कि ये देर सवेरे तीनों धड़े एक हो जाएंगे, पर मामला उल्टा हो गया। और जो उन टुकड़ों के विरुद्ध थे, जो लोग castsystem से फ़ायदा ले रहे थे, उन्होंने उनको खोल दिया और castsystem दोबारा से भारत में बड़ा हो गया। उन castsystem को ख़त्म करने के लिए, उन अधिकारों को वापस लाने के लिए संगठन बने, और संगठन बने उनतीस लाख, चार लाख उनमें एक्टिवेट संगठन हैं। और ऐसे संगठन हजारों बने जो राजनीति करते हैं समणों की, ऐसे संगठन हजारों बने जो लड़कों के दलबल हैं, ऐसे संगठन हजारों बने जो सामाजिक हैं bamcef टाइप के, ऐसे संगठन हजारों बने जो साधु संतों के मतों के डेरे हैं, ऐसे संगठन हजारों बने जो देवी देवताओं के समणों के नाम पे बने, ऐसे संगठन हजारों बने जो सरकारी कर्मचारियों के हैं। कोई ऐसा मोहल्ला, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं जहां संगठन ना बने हों। संगठन बना अच्छी बात, संगठन बनना खराब बात। जिसने संगठन बनाया, जो संगठन से आमदनी लेता है, जो चंदा लेता है, जो उसमें प्रधानी करता है, जो प्रधान की तरह रहता है, उसके लिए बहुत बढ़िया बात। पर जिसके सारे अधिकार चले गए, जिसको संगठन से कुछ नहीं मिलता, जिसके घर में कुछ है नहीं, उसके लिए संगठन बेकार की बात। तो संगठन वाला तो कभी नहीं कहता कि उसके संगठन खराब है, कोई नहीं कहता, कोई कहेगा भी नहीं। अपने बच्चे को कौन बुरा कहता है? जो उसको रोजी देता है, रोटी देता है, चंदा देता है, पैसा देता है, इज्जत देता है, मान देता है, भाड़ में जाओ सारे, उसे क्या क्या फर्क पड़ रहा है? उसका तो बहुत बढ़िया काम चल रहा है। इसलिए सबने अपने अपने संगठन खोले, और संगठन खोलने के बाद में कभी किसी ने आज तक भी दूसरे के संगठन को कोसा नहीं।
ना ही ये कहा कि तेरा संगठन खराब, ना ही ये कहा कि मेरा संगठन अच्छा नहीं, ना ही ये कहा कि एक ही तरह के इतने सारे संगठनों की क्या आवश्यकता है। बस एक दूसरे को संगठन में अपना अपना दायरा बना के, जैसे भेड़ होती है, भेड़ इकट्ठी कर लाए, उनकी ऊन काट के अपने घर में रख ली और फिर भेड़ों को चढ़ाने ले गए। ऐसे लोग उन्होंने इकट्ठे किए हुए हैं थोड़े थोड़े करके, सबका काम चल रहा है, पर भेड़ों की जान खतरे में है, यानी हमारी जान खतरे में, हमें तो कुछ नहीं मिला, हमारे तो सारे अधिकार चले गए। तो इन सारी बातों को देखकर, सोचकर बहुत दिनों से बहुत सारे लोगों ने कहा कि भाई इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। मना किसी ने नहीं किया, पर इकट्ठा कोई हुआ नहीं। और इकट्ठा ना होने से अधिकार जाते रहे, जाते रहे, जाते रहे और लोग अपने संगठनों को लेकर बैठे रहे और उनके टुकड़े पे टुकड़े करते रहे। आप किसी से पूछो ग्यारह तारीख को क्या कार्यक्रम है, तो कहेगा मेरा फलानी जगह कार्यक्रम है, मेरा फलाना जगह कार्यक्रम है। आप उनसे पूछो क्या कार्यक्रम है। मैंने एक व्यक्ति से कहा, नोएडा में रहता है, नाम शायद मीर सिंह हरित है। किसी ने मुझे नंबर दिया संगी ने, बहुत अच्छे कार्यकर्ता है, बहुत सुलझे हुए हैं, बहुत अकलबंद हैं। अकलमंद बताया या अकलबंद बताया पता नहीं। मैंने उनको फ़ोन किया, ग्यारह फरवरी को दिल्ली में बहुत सारे लोग आ रहे हैं, आप यहाँ आइए, आप कार्य, कोई कार्यक्रम लगाते हैं वहाँ। उन्होंने पहले तो अपने किसी पार्टनर के बारे में कुछ उल्टा सीधा कहा। मैंने कहा आप दस बीस वॉलंटियर लेके आइए और अगर आप अपना खर्चा ना भी दे सकें तो आप आइए, आपका खर्चा कोई और उठा लेगा, दस बीस लड़के यहाँ आएंगे तो कुछ काम करेंगे। उन्होंने कहा हमारी संडे को मीटिंग है, हम मीटिंग करके आपको बताएंगे। मैंने उनको फ़ोन किया, आपकी मीटिंग में क्या फैसला हुआ? उन्होंने कहा हमारा मोदी नगर में कार्यक्रम है। तो मैंने कहा आपका कार्यक्रम है तो आप कार्यक्रम को आगे पीछे शिफ्ट कर लीजिए। कह रहे नहीं, हमारे विचार नहीं मिलते। यानी वो ये कह रहे थे कि जो वो काम करते हैं उस काम में जो विचार है उससे समण संघ का विचार नहीं मिलता। तो मैंने उनसे कहा कि आपका विचार क्या डॉक्टर Ambedkar का विचार नहीं है? आपका विचार क्या महापुरुषों का विचार नहीं है? क्या हमारा डॉक्टर Ambedkar का विचार नहीं है? क्या आपका कोई अपना अलग से विचार है? कहने लगे जी आप तो ज़बरदस्ती कर रहे हैं। मैंने कहा मैं ज़बरदस्ती नहीं कर रहा, मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूं, आप जिस विचार पे काम कर रहे हैं वो डॉक्टर Ambedkar का विचार नहीं है क्या? क्या बुद्ध का विचार नहीं है क्या? क्या साधु संतों का विचार नहीं है क्या? क्या महापुरुषों का विचार नहीं है क्या? या आपके डॉक्टर Ambedkar, आपके महापुरुष, आपके संत अलग विचारों के हैं?
तो कह जी हमारी मर्जी। भाई आपकी मर्जी नहीं चलेगी। फ़ोन काट दिया उन्होंने, पर मैं यहाँ बता रहा हूँ कि आपकी मर्जी नहीं चलेगी, किसी की भी मर्जी नहीं चलेगी। <clears throat> अगर आप सामाजिक काम करने निकले हैं तो आपको महापुरुषों के विचार पे काम करना होगा, आपका अपना विचार नहीं चलेगा। आपको महापुरुषों का विचार अप्लाई करना पड़ेगा और सारे महापुरुषों का काम एक साथ करना पड़ेगा। ये शर्त है, ये नियम है, वरना आपको समाज में अब दिक्कत होगी, क्योंकि सारे लोग ये पूछेंगे तुम किस विचार पे काम करते हो। अगर डॉक्टर Ambedkar का विचार है तो डॉक्टर Ambedkar के विचार पे जितने संगठन काम कर रहे हैं वो एक साथ क्यों नहीं? इसका मतलब अलग-अलग विचार पे काम कर रहे हो। डॉक्टर Ambedkar के विचार का तो सिर्फ नाम लेते हो ताकि लोग चंदा दे दें, फोटो लगाते हो ताकि लोग चंदा दे दें, पर अपना कोई विचार बना रखा है, अपनी कोई मर्जी बना रखी है तो उसको दिखाओ क्या है क्या नहीं है, उसको पास कराओ लोगों से। ऐसा नहीं चलेगा। बुद्ध का काम करने वाला जो संगठन है, मैंने कई लोगों से कहा तुम्हारे कौन से बुद्ध हैं, तुम अलग-अलग क्यों काम करते हो। 11 फरवरी को एक व्यक्ति को आज मैंने कहा, इनकम टैक्स में काम करते हैं, <clears throat> Radheshyam उनका नाम है, कहने लगे हम तो 11 तारीख को बुद्धा पार्क में जाएंगे, वहाँ परिवार का काम होता है। मैंने उनसे पूछा कितने साल से जा रहे हो? छः पच्चीस छब्बीस साल हो गए, मैं इतने सालों से वहाँ जा रहा हूँ। फिर उसके वहाँ टुकड़े कर दिए। अच्छा कार्यक्रम लगता था, परिवार मिलन, लोग आते थे, खेलते थे, पर नेतागिरी हो गई। एक आदमी जो किताब बेचता था और किताब बेच के धन दौलत उसने इकट्ठी की, उसको नेता बनना था, संगठन का नेता नहीं बनने दिया गया, उसने संगठन के टुकड़े करा दिए। दो भारतीय बौद्ध महासभा हो गई, सिर्फ दो आदमियों के अहम की वजह से। उसके बाद में भी उसका पेट नहीं भरा तो उसने अपने लड़के को कैशियर बना के किताब बेचने वाले आदमी ने और एक संगठन और बना दिया। अरे तुम कैसे buddhist हो, तुम कैसा प्रचार करते हो, तुम कैसी किताबें लिखते हो, तुम क्या समाज को बताते हो, तुम संगठन पर संगठन बनाए जाते हो, तुम बुद्ध के नाम पर संगठन बनाते हो, काम अपना करते हो और उसको तोड़ देते हो। तो मैंने उस आदमी से कहा कि तुम जो बुद्ध के 11 तारीख के कार्यक्रम में जाओगे तो वहां जाके लोगों को कहना कि भाई ये दो कार्यक्रम हो रहे हैं, तीन कार्यक्रम हो रहे हैं, इनको एक कर लो और हमको बताना कि भाई ये कार्यक्रम एक हो गया तो हमें खुशी होगी और फिर कार्यक्रम 11 तारीख में आना। तो कहना जी हम तो सारे कार्यक्रमों में जाते हैं। अरे भाई सारे कार्यक्रमों में जाते हो तो किस लिए जाते हो? कोई सोच तो होगी, कोई विचार तो होगा। कह रहे हैं जी हम तो सबके साथ हैं। अरे भाई सबके साथ हो तो क्या सबके साथ होने से फायदा हो रहा है? कि सोचोगे नहीं, पढ़े लिखे हो, नौकरी कर रहे हो इनकम टैक्स में, तो सोच तो लो कि किस लिए जाते हो। कह रहे जी हमारे जाने से क्या नुकसान है? मैंने उनको कहा कि देखो तुम्हारे जाने से नुकसान क्या है।
जब एक संगठन जिसकी तुम मान्यता रखते हो, जो तुम्हारे बुद्ध का संगठन है, जब वो टूटा दो टुकड़ों में, तीन टुकड़ों में, चार टुकड़ों में, तो क्या टूटा? तुम्हारा बुद्ध टूटा, तुम्हारा विश्वास टूटा, तुम्हारा धर्म टूटा, कमजोर क्या हुआ? कहने लगे जी हमारे लोग टूट गए, हमारा धर्म कमजोर हुआ। तो कमजोर धर्म करने वालों को, धर्म को कमजोर करने वाले लोगों को जब तुम वहां एक के साथ जाते हो तो वो आदमी क्या सोचता है? वो आदमी सोचता है कि लोग मेरे साथ हैं, लोग मेरे साथ हैं इसलिए मैं ठीक हूं। और जो दूसरी पार्टी है उसके साथ भी कुछ लोग जाते हैं तो कहता है मैं भी ठीक हूं। और जो तीसरा तोड़ने वाला है उसके साथ भी कुछ लोग जाते हैं तो कहता है मैं भी ठीक हूं। तीनों का काम चल रहा है, तीनों को प्रसिद्धि मिल रही है, तीनों नेता हैं, तीनों को पैसा मिल रहा है। पर तुम्हारे धर्म का क्या हुआ? तुम्हारे बुद्ध का क्या हुआ? तुम्हारी मान्यता का क्या हुआ? वो तो खंड खंड हो गई, वो तो टुकड़ों में टूट गई। क्या बताओगे किसी को कि भारत में कितने बुद्ध की मान्यता वाले अलग अलग लोग बुद्ध को मानते हैं? कौन से बुद्ध को मानते हो? क्या उस बुद्ध को मानते हो? मैंने उनको कथा बताई कि जब बुद्ध के संघ को तोड़ने के लिए, जिसको वो पूरी जान से ज़्यादा रखवाली करते थे और जिसमें पूरा जीवन उन्होंने लगाया, उस संघ को तोड़ने के लिए उनके भाई ने जब 500 भिक्षुओं को अलग से ले गए और उसके बाद बुद्ध ने अपने दो साथी भेजे और उनको वापस लेके आए, तो भाई होते हुए भी बुद्ध ने देवदत्त को वापस नहीं लिया। उस बुद्ध के संघ को तोड़ने पे बुद्ध ने भाई को नहीं लिया और तुम संघ के तोड़ने पे वहां जाके पूड़ियां खाते हो, हलवा खाते हो, उसको मान्यता देते हो और वो मजबूत होता है और फिर उसके और टुकड़े हो जाते हैं। तो तुम जाके करते क्या हो? बुद्ध के टुकड़े करते हो और बुद्ध को मानते हो। कहते हमने तो ऐसा सोचा नहीं। अरे तो जाते किस लिए हो? जब सोचते नहीं हो तो जा किस लिए रहे हो? अगर सोच नहीं है, जिस धर्म की मान्यता रखते हो, जिस डॉक्टर Ambedkar की मान्यता रखते हो, जिस उपास्य की मान्यता रखते हो, जिस संत की मान्यता रख सकते हो, जिस काम के लिए जाते हो, अगर उसकी सोच नहीं है तो यही तो नेता का काम है कि तुम्हें सोचने नहीं देता। यही तो नेता है जो तुम्हारी बुद्धि को बंद कर कर रखता है। यही तो नेता है जो तुम पर राज कर रहे हैं। कोई वमन राज नहीं कर रहा, कोई वमन नहीं आया ये कहने के लिए कि तुम अलग अलग ग्यारह तारीख को कार्यक्रम लगाओ, तुम अलग अलग मान्यता को मानो। कितने प्रकार के डॉक्टर Ambedkar बना रखे हैं, सब लोग अलग अलग डॉक्टर Ambedkar को मानते हैं, पर डॉक्टर Ambedkar की एक भी नहीं मानता। कोई ऑर्गेनाइज नहीं होता, कोई इकट्ठा नहीं होता, हर चीज के टुकड़े टुकड़े किए हुए हैं, खंड खंड किए हुए हैं। इस बात को कुछ लोगों ने समझा और जाना। <clears throat> दर्द होता है, दुख होता है, समझ में आता है जब चिंतन करते हैं, जब सोचते हैं कि हम, हमारा दुश्मन कौन है और हमें बताया कौन जा रहा है। क्या गला फाड़ते हैं bamcef वाले, हमारा दुश्मन ब्राह्मण है। आओ मैदान में, यहाँ आओ, पोर्टल पे ओपन है, चैलेंज है। तुम दुनिया को चैलेंज देते हो, ये SAMAN SANGH तुम्हें चैलेंज देता है। आओ बहस करो और सिद्ध करो कि ब्राह्मण हमारा दुश्मन है, और हम सिद्ध करेंगे कि उनतीस लाख संगठन हमारे दुश्मन हैं। ब्राह्मण हमारा दुश्मन नहीं है।
जब आरक्षण के बचाव के लिए, जब आरक्षण कोई हमारा खाता है, जब आरक्षण के हमारे नियम उल्टे सीधे बनते हैं और जब आरक्षण खत्म होता है, तुम लोग इकट्ठे नहीं आते कभी। कभी किसी ब्राह्मण ने कहा कि तुम इकट्ठे मत होना, कभी किसी ब्राह्मण ने कहा कि तुम इकट्ठे होकर मत लड़ना, कभी किसी ब्राह्मण ने कहा कि ये आरक्षण तुम्हारा हम खा रहे हैं, अब तुम सब इकट्ठे होकर आओगे तो हम इसे वापस नहीं करेंगे। पर तुम इकट्ठे नहीं होते क्योंकि तुम्हारी नेतागिरी जाएगी, तुम्हारा चंदा जाएगा, तुम्हारा धंधा जाएगा, तुम्हारी पोषण जाएगी। तो अपनी कमी छुपाने के लिए ब्राह्मण को कहते हो, ब्राह्मण ने ये कर दिया, ब्राह्मण ने कुछ नहीं किया, तुमने करवाया। जब हिस्ट्री लिखी जाएगी और जब इतिहास लिखा जाएगा, अच्छा या खराब जो भी है, वैसे तो समण संघ पूरी कोशिश कर रहा है कि चीज़ें ठीक हो जाएं, पर सारी चीज़ें समय के हिसाब से होती हैं, लोग लोगों के हाथ में होती हैं, संघ के हाथ में होती हैं। संघ जैसा जैसा चाहेगा, जैसा मुड़ेगा, लोग जितने इकट्ठे होंगे उसी हिसाब से परिणाम आते हैं। इसलिए उल्टे सीधे दावे करने का कोई फ़ायदा नहीं कि हम दस साल में ऐसा कर देंगे, तीन साल में ऐसा कर देंगे। हम एक घंटे में भी चीज़ों को बदल सकते हैं कि अगर सारे लोग एक साथ हो जाएं, और हम ज़िंदगी भर भी मारे सकते हैं, हम ख़त्म भी हो सकते हैं कि अगर लोग संग नहीं हुए, क्योंकि सामूहिक परिणाम तभी आते हैं जब लोग समूह में हों। देश की नीति जब भी बदल सकते हो आप जब देश के लोग समूह में हों, एक दो दस पाँच लोगों से कुछ नहीं होता। तो इस बात के लिए हिस्ट्री याद रखेगी कि ये चीज़ें खराब कब हुई, कि किस लिए हुई, किस कारण से हुई। तो हमको बहकाते रहे, ब्राह्मण ने ये किया, ब्राह्मण ने वो किया, ब्राह्मण ने ये किया, ब्राह्मण को खूब गाली बकी और डरा डरा के खूब पैसे लिए, पैसे भी दिए, हम आए भी, पर कभी ये नहीं कहा हम टुकड़ों में टूटे हुए हैं, हम फेलियर हैं, हमसे कुछ नहीं हो रहा है, सारे सारे अधिकार जा रहे हैं। हम तो अपनी कमियां छुपाने के लिए ब्राह्मण के नाम का इस्तेमाल करते हैं। कभी ये ये नहीं कहा कि हमने जो पैसा खाया है कहीं उसका हिसाब न देना पड़ जाए, इसलिए हम ब्राह्मण का नाम लेते हैं। तुम ब्राह्मण से डरते रहो और रोज़ नई नई मुसीबतें आती रहती हैं और ब्राह्मण का नाम ले लेते रहते हैं, कोई मुसीबत नहीं आती। अगर ब्राह्मण इतना ताकतवर होता, अगर ब्राह्मण ब्राह्मण इतना पावरफुल होता तो याचक नहीं होता, सीधा सीधा मास्टर होता। आज तक भी भारत के इतिहास में ब्राह्मण कहीं राजा नहीं बने। आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, मूल निवासी लोग, समण लोग ही राजा रहे हैं, वो हमेशा याचक रहे हैं, याचक ही थे और याचक ही हैं। पर अगर तुम अपने ही लोगों को धोखा दो और अपने ही लोगों को तोड़ो और अपने ही लोगों को गुमराह करोगे तो फिर वो मालिक रहेंगे, क्योंकि तुम खत्म करने वाले हो हमें। ये बात संगठनों से हम लगातार लगातार कह रहे हैं, कर रहे हैं और उनको आपस में जोड़ने के लिए निवेदन कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। पर निवेदन बेकार है, कोई सुनने को तैयार नहीं। रोटी भी खिलाई उनको, बढ़िया होटल में खाना भी खिलाया, मीटिंग कराई, कई लोगों ने प्रयास किए, दो दो दिन तीन तीन दिन लोगों ने स्टे करने के साथ साथ पैसा भी खर्च किया, उनको स्टे भी कराया, पर बात नहीं बनी। हमने भी प्रयास किया तो बात नहीं बनी। तो हमको ये समझ में आ गया इनके बस की कुछ नहीं है, ये इनकम्पिटेंट लोग हैं, ये कंपेटिबल नहीं है, ये असेंबली नहीं कर सकते, जो खुद नहीं इकट्ठे हो सकते वो हमको क्या इकट्ठे करेंगे, ये हमको समझ में आ गया। ओपन चैलेंज है इस बात का, चुनौती है इस बात की कि जो खुद इकट्ठे नहीं हो सकते वो समाज को इकट्ठा नहीं कर सकते। बहस कर लो इस पर, एक दिन बहस कर लो, दो दिन बहस कर लो, तीन दिन बहस कर लो, दस दिन बहस कर लो, एक साल बहस कर लो, हम सिद्ध कर देंगे कि जो व्यक्ति टूटने में महारत हासिल करता है, जो संगठन खुद अपने को तोड़ने में महारत हासिल करते हैं, जो साल दर साल टूटते रहते हैं, जो कभी इकट्ठे बैठ के चाय नहीं पीते, जो कभी डॉक्टर Ambedkar के बर्थडे पर नहीं मिलते एक साथ, जो कभी उनके मरण दिन पर नहीं मिलते, जो किसी सामाजिक कार्य में एक साथ नहीं मिलते, जो किसी मुसीबत में एक साथ नहीं मिलते, जो आपस में फ़ोन तक नहीं करते, जिनके आपस में कभी बातचीत नहीं होती, जो किसी मंच पे एक साथ नहीं आते, उन्होंने जुड़ना सीखा ही नहीं, उन्होंने समाज को तोड़ना सीखा। और वही है जो अंग्रेजों की पॉलिसी हमेशा चलाते हैं, रूल, डिवाइड एंड रूल। वो हम पर रूल कर रहे हैं, हमारे ही नेता, हमारे उनतीस लाख संगठन हमको डिवाइड कर करके। <clears throat> तो कोई कह सकता है कैसे डिवाइड किया हुआ है, बहस होगी ना तो जवाब लेके जाइए, क्योंकि आपको बहस करनी है। तो कहेंगे जी कैसे डिवाइड किए, तो आप उनको समझाना। एक संगठन बना, सामाजिक संगठन, उस संगठन ने अपनी आवश्यकता के अनुसार महिला संगठन बनाया। महिला संगठन बनाने के बाद जो महिला उन लोगों की थी उन्होंने उनको पदाधिकारी बनाया। कोई भी वहानी कुछ भी हो सकती है, सावित्रीबाई फूले ब्रिगेड, रमाई ब्रिगेड, कोई भी ब्रिगेड हो सकती है, नाम हो सकता है। तो महिलाओं पे एक ठप्पा लगाया, ये महिला फलाने संगठन की हैं, उनकी पदाधिकारी बना दी। अब संगठन में दो टुकड़े हो गए, किस बात के ऊपर? मंच, माला, पद, पोस्ट, पैसा, प्रसिद्धि, किसी का एमएलए एमपी का टिकट, किसी की दावेदारी, कोई ज़मीन का झगड़ा, कोई भवन का झगड़ा, कोई एफडी का झगड़ा, कोई पैसे का झगड़ा, कोई अहम का झगड़ा, कोई वहम का झगड़ा, ये सारे झगड़े यही चलते हैं कॉमन। तो संगठन के दो टुकड़े हो गए। तो संगठन के दो टुकड़े हुए तो उन व्यक्तियों, दो लोगों के दो टुकड़े होने चाहिए थे, पर जो उनके नीचे लोग थे उनका क्या झगड़ा था, तो उन लोगों ने उनको मोटिवेट किया, फलाना आदमी ऐसा है, फलाना ऐसा है। जो उनके रिश्तेदार होते हैं, जो उनके फॉलोवर होते हैं, जो उनके दोस्त होते हैं, उनके साथ आते हैं, उनको समाज से कोई लेना देना नहीं है। वो देखते हैं कि मेरा दोस्त, मेरा रिश्तेदार क्या कह रहा है, भाड़ में क्या समाज, पहले रिश्तेदारी, पहले दोस्ती, पहले हो सकता है कोई बड़ा अफसर हो मेरा काम निकाले। तो दोनों अलग अलग बढ़ जाते हैं। एक बार भी लोग उनसे ये नहीं पूछते कि झगड़ा किस बात का हुआ और क्यों हुआ, और तुम दोनों जाके कुएं में मर जाओ।
पर हम नहीं बटेंगे। तो वो अलग महिलाओं की ब्रिगेड बनाता है, वो अलग महिलाओं की ब्रिगेड बनाता है। अब उसने हमारे समाज की महिलाओं के दो टुकड़े कर दिए। फिर दो साल बाद दो संगठनों के दो दो टुकड़े और हो जाते हैं। अब उन्होंने महिलाओं के चार टुकड़े कर दिए। वैसे ही वो नौजवानों का ब्रिगेड बनाते हैं, वॉलंटियर फोर्स बनाते हैं। जब वो लड़ते हैं, झगड़ते हैं तो वॉलंटियर फोर्स के दो टुकड़े हो जाते हैं। देखो, फोर्स के दो टुकड़े हो गए। अरे, जिसकी फोर्स के दो टुकड़े हो जाएँगे, वो क्या खाक लड़ेगा? वो क्या खाक जीतेगा? पर यहाँ किसको लड़ना, किसको जीतना, ये सब आई वॉश है। सब आँखों को धोना है, सब धुंधलापन है आँखों का, कहीं कुछ नहीं होता। उन्हें अपना चंदा चाहिए, अपना धंधा चाहिए। और दो वॉलंटियर फोर्स, दो की चार वॉलंटियर फोर्स, भाई लड़ किससे रहे हो? लड़ना किससे है? एक बार बताओ तो आके यहाँ, एक बार यहाँ आओ समण संघ के पोर्टल पे, बताओ कि तुम्हारी वॉलंटियर फोर्स लड़ती किससे है। वो नहीं बताएँगे, उनको शर्म आएगी। पर हम बताते हैं, आपस में लड़ते हैं, आपस में जूतम पत्रम करते हैं। फेसबुक व्हाट्सएप पर रोज दिखाई देता है, फलाने आदमी को चंदा मत देना, फलाना आदमी ऐसा है, फलाना आदमी ऐसा है, ये मेरे साथ ऐसा था, ये वैसा था, दुनिया भर की कहानियां वो खुद ही गा देते हैं। तो टुकड़े कर रहे हैं हमारे, तो टुकड़े हो रहे हैं तो डिवाइड हो रहे हैं हम। तो रूल कौन कर रहा है? संगठन के बड़े पदाधिकारी, जो कभी भी लोगों द्वारा नहीं चुने जाते, ना लोगों के लिए लिए चुने जाते हैं। वो सिर्फ अपने लिए अपनी पोस्ट रखते हैं और जब उनकी पोस्ट खतरे में होती है तो वो तोड़ के उसके संगठन के और भी टुकड़े कर देते हैं। तो ये जो अंग्रेजों की पॉलिसी है डिवाइड एंड रूल, जिसको ये कहते हैं वमन हम पे अंग्रेजों की पॉलिसी कर रहा है डिवाइड एंड रूल, कौन सा वमन तोड़ने आया आपको? कौन सा वमन आपके पदाधिकारी है? कौन सा वमन आपके यहाँ अधिकारी है? कौन सा वमन आपने रखा है? और अगर वमन के कहने पे आप टूट रहे हो तो आपका वमन से संबंध क्यों है? आप वमन से रिश्तेदारी क्या है आपकी जो आप उसकी बात मानते हो? वो तोड़ कैसे गया? जो आपके संगठन में आया नहीं, जो संगठन में गया नहीं, तो क्या आपका कोई इनडायरेक्ट कनेक्शन है उससे? क्या आपका कहीं ऊपर रिमोट कंट्रोल है? तो क्या आपके संगठन वमनों के अधीन है? जब आप बार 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 ये कहते हो कि वमन ने चाल चली और वमन ने तोड़ दिया, तो तुम्हारे अधिकारी क्या वमनों के पास, तुम्हारे पदाधिकारी क्या वमनों के पास बैठ के खाना पीना करते हैं? क्या उनके अनुसार चलते हैं? तो इसका स्पष्टीकरण दे दो। पर बहस के लिए तो आओ, पर आता नहीं कोई बहस के लिए, क्योंकि समण संघ से बहस करना इतना आसान नहीं है। ये वो समण संघ है जो बुद्ध, ये सिद्धार्थ गौतम से पहले का है, जहां ओपन डिस्कशन होता था। आओ बैठो, यहाँ हजार दिमाग हैं, यहाँ हजार क्वेश्चन पूछने वाले लोग हैं, आओ पोर्टल पे आ जाओ, अभी जो भी आता हो आ जाओ, क्वेश्चन कर लो। पर कोई आता नहीं, जानते हैं चोर हैं, तो चोर क्या सवाल करेगा और क्या जवाब देगा, इसलिए वो करते नहीं, पर दूर दूर से देखते रहते हैं, देखते रहते हैं। मन में उनके ये ख्वाहिश रहती है कि समण संघ ठीक कर रहा है, पर अपने पद से, पोस्ट से, लालच से, चंदे से, अपने परिवार को पालने से, मजबूरी कारण वो कह नहीं पाते खुल के कि समण संघ ठीक कर रहा है। पर समण संघ बहुत अच्छा कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं। बहुत सारे लोगों के फ़ोन आते हैं हमें जो संगठनों में काम करते हैं, और जब वो काम करते हैं तो वो कहते हैं जी समण संघ बहुत बढ़िया कर रहा है, करते रहना।
पर वो समण संघ में नहीं आना चाहते क्योंकि ज़िंदगी भर उन्होंने अपने संगठन को प्यार किया है। वो उसके प्यार में, राग में, दोष में जो उससे आमदनी होती है, जो इज्जत होती है, उसमें वो बंध गए हैं। और उस बंधे के कारण कैसे कहें कि हम खराब हैं। ये बड़ा मुश्किल होता है कि खुद से तो आदमी कह देता है मैं खराब हूँ, पर समाज में जहाँ पचास बार ठोक के ये कहा है कि हमसे अच्छा कोई नेता नहीं और हमसे अच्छा कोई बोलने वाला नहीं और हमसे अच्छा कोई जानकार नहीं और हमसे अच्छा कोई ज्ञाता नहीं, जब समाज उसको कसौटी पर कसता है तो कैसे उसकी चिंदी चिंदी बिखर जाती है, कैसे उसके पर्रे उड़ जाते हैं, कैसे वो गायब हो जाता है। ये खतरा लगता है आद, आदमी को जी जीने का जो अस्तित्व है वो टूट जाता है, ख़त्म हो जाता है। कहना पड़ता है कि हमारी ज़िंदगी में हार हुई, हम हारे हुए लोग हैं, तो हारना कौन पसंद करता है। इसलिए कहते हैं कि बहुत बढ़िया है, पर आने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि आए कैसे, आंखें नीची हो जाएंगी। अब तक जो किया है उससे परिणाम उल्टे आए हैं, और समण संघ जो कर रहा है उससे परिणाम उल्टे तो कभी नहीं आएंगे, जब भी आएंगे सीधे आएंगे, ये संघों की गारंटी होती है। तो यहाँ जितने भी लोग, जो भी जिस तरह के लोग थे, सबसे बातचीत हुई, सबसे खुशामद दरामद हुई, सबको कहा कि भैया ये संघ वाला जो फार्मूला है, जो संघ की पॉलिसी है, बहुत पुरानी हमारे महापुरुषों की है, इस पे चलना है। पर कमाल की बात यह है कि किसी ने तवज्जो नहीं दी इसको। बड़े-बड़े जो संगठन के नेता हैं उन्होंने भी इसको खारिज कर दिया। तो हमने उनसे कहा कि भाई दूसरे के संघों को तो गाली बकते रहते हो और अपने संघ के फार्मूले को जो ओरिजिनल है, जो तुम्हारा है, जो पेटेंटेड है, जो तुम्हारे बाप दादा का है, और जिस बुद्ध का तुम नाम लेते हो, जिस डॉक्टर Ambedkar का नाम लेते हो, जिस महापुरुष का नाम लेते हो, वो सब सांघिक काम करने के लिए कहे हैं, तो तुमको संघ समझ में आता नहीं। तो क्या कहें इसको, क्या कहें कि भाई कितना बुद्धिजीवी हमारा आदमी है कि दूसरे के संघ की सफलता का तो कसीदे पड़ता है, दूसरे के संघ की सफलता को अपने भाषणों में चिल्लाता है, दूसरे के संघ की सफलता को दिन रात कोसता है और बोलता है, और अपने महान समण संघ, अपने महान संघ के बारे में सोचता भी नहीं, और कोई कहता है तो मानता नहीं, और मानने के लिए, पढ़ने के लिए भी तैयार नहीं है, और बहस के लिए तैयार नहीं है। तो क्या कहें इसको, क्या कहें कि कैसा बुद्धिजीवी हमारा, सोया हुआ बुद्धिजीवी है, या आधा बुद्धिजीवी है, या बंद बुद्धिजीवी है, या मंद बुद्धिजीवी है, या बुद्धिजीवी है भी या नहीं, क्या कहें उसको। समण संत समागम 11 फरवरी का है। ओपन इनविटेशन है सबको, ओपन ओपन, क्योंकि हम पार्टी नहीं हैं, क्योंकि हम किसी राजनीतिक पार्टी का हिस्सा नहीं हैं, क्योंकि हम किसी सामाजिक संगठन की तरह काम नहीं करते हैं, क्योंकि हम किसी के लड़कों के दलबल की तरह काम नहीं करते हैं, क्योंकि हम सरकारी संगठनों की तरह काम नहीं करते हैं, क्योंकि हम किसी धार्मिक मत में काम नहीं करते हैं, क्योंकि हम किसी संत मत के लिए काम नहीं करते हैं। हम पूरे समण समाज, पूरे समण लोगों के लिए काम करते हैं, उनके ब्याह पे काम करते हैं, और वही हम साधारण लोग हैं जो संघ है।
तो हम कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी आ सकते हैं, पर बाकी लोगों को इधर आने में दिक्कत हो रही है, क्योंकि बाकी लोगों को ऐसा लगता है मेरा संगठन है तो ये भी संगठन है, मेरा वॉलंटियर फोर्स है तो इनका भी वॉलंटियर फोर्स है, मेरा सरकारी कर्मचारी है तो इसमें भी सरकारी कर्मचारी हैं, मेरा कोई मत है तो ये भी कोई मत मानते हैं। बड़ी आफत है। लोगों को लगता है कि हम समण शब्द इस्तेमाल करते हैं और बुद्ध को महाश्रमण कहते हैं तो ये बुद्ध को मानने वाले लोग हैं, ऐसा परसेप्शन, ऐसी बातें बार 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 कहती हैं। उनको बताना पड़ता है बार बार, अरे भाई बुद्ध ने किस मत को नहीं दिया, बुद्ध ने कोई मत नहीं दिया, तुम कैसे buddhist हो, तुम एक बार बुद्ध को ढंग से पढ़ तो लो। और बुद्ध की तो छोड़ो, जितने भी संत हैं एक बार मुझे कहीं दिखा तो दो कि किसी संत ने ये कहा हो कि मेरे बनने के बाद तुम मेरे नाम का मत चलाना, मेरे नाम का धर्म चलाना, मेरे नाम में तुम कपड़े पहनना, मेरे नाम की माला पहनना, मेरे नाम की टोपी पहनना, मेरे नाम की बात करना, मेरा जयकारा करना, मेरी मूर्ति बनाई हो। कोई संत ये नहीं कह सकता। और कोई संत अगर कह के जाता है तो वो संत नहीं, क्योंकि संत तो वो होता है जो अपने आप का अंत कर लेता है। संत बोलते ही उसको हैं, स माने निज और अंत, स अंत यानी जिसने अपने अपना खुद का हर चीज का अंत कर लिया हो वो संत होता है। तो जब वो संत होता है जिसने अपने आप की हर चीज, तो उसकी तो कोई ख्वाहिश ही नहीं होती कि उसकी मूर्ति लगे, उसके नाम का कोई मठ बने। ये तो लोग बनाते हैं उसके जाने के बाद में। पर बहस करने को कोई नहीं आएगा आपसे, पर हमें ज़्यादा बहस में पड़ना भी नहीं है, क्योंकि किसी को हराओगे तो फिर वो वैसे नहीं आता। हमने इसका भी नुकसान उठाया है कि जब बहस में लोग डिफीट कर जाते हैं, हार जाते हैं, हम हारने जीतने के लिए बहस नहीं करते, पर उनके तर्क खत्म हो जाते हैं, फिर वो कुतर्क पे आ जाते हैं, हम कुतर्क भी झेल लेते हैं, फिर वो खींच जाते हैं। खींचना स्थिति खराब है, इसलिए उनको कहना है कि भाई ठीक है, आपकी मान्यता आपके साथ है, जो आप कर रहे हो वो ठीक है, पर कम से कम इतना तो जानते हो ना कि अगर भारत के अंदर आज के समय आपने कोई सरकार से, देश से कोई अधिकार लेना हो तो उसके कुछ नियम हैं, उसके कुछ रूल हैं, वो मिलता उन्हीं को है जो लोग समूह में रहते हैं। क्योंकि अकेली कोई परेशानी घर की है तो आपका घर संभालेगा, खुद की आपकी अकेले की परेशानी है तो आप खुद संभालोगे, मोहल्ले की परेशानी है तो मोहल्ला संभालेगा, और अगर कस्बे की परेशानी है तो कस्बा मिलकर संभालेगा। पर जब देश की परेशानी हो तो, तो एक संगठन उसको नहीं संभाल सकता। फिर देश के सारे लोगों का समूह चाहिए और उस समूह को ही संघ बोलते हैं। आप समण संघ के नाम से मत इकट्ठे हो, समण संघ नहीं कहता कि समण संघ के नाम से इकट्ठे हो, पर आप समण हो, आप किसी भी नाम से इकट्ठे हो जाओ, पर इकट्ठे होना मकसद है। समण आपकी एक पहचान है, पुरानी है, ये अजर है, अमर है, ये कहीं जाती नहीं। आप अगर घूम फिर के कभी आओगे और अपने आप को देखोगे कि आप कौन हो, तो जो माँ बाप ने आपको बताया है तो कोई cast वास्ट बताई होगी, कोई वर्ण वर्ण बताया होगा, कोई गोत्र वोत्र बताया होगा।
पर जो आपकी आखिरी पहचान है वो समण है। और ये जो समन पहचान है ये सारी दुनिया में स्थापित है, क्योंकि दो तरह की कल्चर है, एक समण और एक बमण, एक श्रमण और एक ब्राह्मण। ब्राह्मण कल्चर के आदमी को ब्राह्मण बोलते हैं, ब्राह्मण संस्कृति के आदमी को ब्राह्मण बोलते हैं, तो श्रमण संस्कृति के आदमी को श्रमण बोलते हैं। जब श्रमण संस्कृति के आदमी को श्रमण बोलते हैं, उसी श्रमण को पाली में समण बोलते हैं। तो आप समन बोलो, श्रमण बोलो, समण बोलो, बात एक ही है। तो आप हो समण ही जन्मजात, चाहे आप मानो या ना मानो या देर से मानो, पर आपको ये कहना ही पड़ेगा मैं समण हूँ। और ये बात रटनी पड़ेगी आपको, 24 घंटे रटनी पड़ेगी, मैं समण हूँ, मैं जात से समण हूँ। जात का मतलब होता है उत्पत्ति, यानी जब मैं पैदा हुआ तब से मैं समण हूँ, मेरी उत्पत्ति समण से हुई है, मैं बहुत पुराना समण हूँ, यहाँ का आजीवन समण हूँ, जन्मजात समण हूँ, मूल निवासी समण हूँ, बहुजन समण हूँ। आपको समण कहना ही पड़ेगा। समण के अतिरिक्त कोई शब्द नहीं है आपके पास। और अगर है, किसी के पास है तो ले आए, आए बहस करे, बताए, हमें खुशी होगी, क्योंकि हम उस अंतिम शब्द को मिलना चाहेंगे जो हमारी पहचान बताता हो। तो अंतिम शब्द जो महापुरुषों ने बताया, डॉक्टर Ambedkar ने बताया, बुद्ध ने बताया, सब लोगों ने बताया, वो समण ही है। समण से पहले का कोई शब्द मिलता नहीं। तो समण हम, और जो वम है, जो उल्टे हैं वमन, वो लोग जो वम यानी कि जो बाएं पक्ष से आए, जो विपरीत दिशा से आए, जो विपरीत हैं, जो बाहर से आए, वो वमन हैं, हम समण हैं। ये हमारी पहचान है। इस पहचान को बढ़ाने के लिए लगातार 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 मेहनत करनी चाहिए, पर लोगों ने मेहनत नहीं करी। अपनी छोटी पहचान के लिए मेहनत तो की। क्या छोटी पहचान? कोई कसक है, जमीन को कसता है, आज के समय उसको किसान बोलते हैं, तो किसान की पहचान रखता है, समण की नहीं। वो समण कसक है। हमको समण कसक बोलना चाहिए, क्योंकि वमण कसक भी है। तो पहचान खाली कसक है तो दोनों हो सकते हैं, पर अगर इंडिविजुअल पहचान आप करोगे, बड़ी पहचान करोगे, तो समण कसक बोलना पड़ेगा। तो समण कसक, तो कोई आदमी अपने आप के नाम के पहले अगर समण लगाता है तो पता चल जाएगा कि इस देश का मूल निवासी है, उसका जात पैदा होने का समण है, वो जो पैदा हुआ है समण है, उसका वर्ग समण है, उसकी जो राष्ट्रीयता है वो समण है। तो जब वो समण से बात करेगा तो उसका समुदाय बहुत बड़ा है, बहुत विशाल है, तो धीरे धीरे वो जुड़ जाएगा। और जब वो जुड़ेगा तो पहचान पहचान होगी, तो कोई फिर आपका दुश्मन नहीं होगा, वो आपके समर्थक हो जाएंगे, क्योंकि आप उनको ये समझाने में कामयाब हो जाओगे, आप भी समण हो और हम भी समण हैं। तो यहाँ जो समण संत समागम है वो समणों के संत का समागम है। हमारे बहुत संत हुए हैं और संत सारे हमारे ही हैं। कोई ये कहे कि वमणों में संत होते हैं, वमणों में संत नहीं होते, वमणों में असंत होते हैं, अशांत होते हैं।
शांत संत हमारे यहीं होते हैं। तो जितने भी संत हैं समणों के, वो सारे के सारे इधर आ रहे हैं। भिक्खु और भिक्खुणी भी आ रहे हैं, वो भी संत हैं, शांत हैं। और भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बेशक सादा कपड़े पहनते हैं पर वो संत हो चुके हैं, शांत हो चुके हैं, वो भी आ रहे हैं। तो उनसे मिलना होगा, जुलना होगा। बहुत सालों बाद ये परंपरा दोबारा से, संत परंपरा दोबारा से बाहर निकलेगी। बहुत सालों बाद एक विश्वास बनेगा कि हमारा कोई भी व्यक्ति जो समण है, वो चाहे तो रविदास जी के आश्रम में चला जाए, वो चाहे तो कबीर साहब के आश्रम में चला जाए, वो चाहे तो जो वाल्मीकि समण लोग हैं उनके घर चला जाए, वो चाहे तो जो और मतों के मानने वाले लोग हैं उनके यहाँ चला जाए। किसी भी संत किसी भी मत के यहाँ हमारा आदमी वी का बिल्ला लगाए जाए। क्यों? क्योंकि हमारी मान्यता सबके लिए है, हम सबको मानते हैं, सब हमारे संत हैं, पर हम किसी एक संत का जयकारा नहीं लगाते, क्योंकि हम अपने संतों को छोटा बड़ा नहीं करते। हमारी मान्यता सारे संत हैं। इसलिए ये जो संत समागम है ये एक मील का पत्थर साबित होगा आने वाले समय के लिए। ये इस बात के द्वार खोलेगा कि हम अपने अपने संतों को अलग-अलग घेरे में जो छोटा रखते हैं, ये हमारी भूल है, ये हमने पाप किया है, इस पाप को धोना है। हमने अपने संतों में जो छोटा बड़ा करके अलग-अलग किया है, ये हमने पाप किया है, पाप कर्म किया है। हमने जो एक ही संत को माना है और बाकी संतों को छोड़ दिया है, ये हमने बहुत बड़ा पाप किया है, इसको धोना है। हमने जो अपने संतों के अनुयायियों को कभी गले नहीं लगाया, ये पाप हमने किया है, ये हमको धोना है। हम जो अपने भाइयों से सिर्फ इसलिए नहीं मिलते कि वो और संत को मानता है और हम और संत को मानते हैं, तो संत ने कब कहा कि हम अलग-अलग हैं, तो ये पाप हमें धोना है। काम तो संतों का है <clears throat> पर करना हमें ही है, क्योंकि नुकसान ज़्यादा हमारा है। और हो सकता है कि संत भी मिलना चाहते हों और ना भी मिलना चाहते हों तो संगत मिल जाती है जिनकी, उनके संत अपने आप मिल जाते हैं। ये ध्यान रखना, क्योंकि संत कोई भी संगत के बिना बेकार है। जिस संत की संगत ना हो वो संत ही नहीं होता, फिर वो कुछ और हो सकता है पर संत नहीं हो सकता। इसलिए संगत मिल जाएगी, संगत आपस में बैठेगी तो संत कहाँ जाएंगे? और जब संत सारे मिलेंगे तो संगत और मजबूत होगी, और जब संग, संगत और मजबूत होगी तो कौन बढ़ेगा? संघ बढ़ेगा, समण बढ़ेगा। और फिर मैं समण हूँ जब हम बोलेंगे तो उसकी आवाज़ बड़ी हो जाएगी। फिर जब हम बोलेंगे हमारा संघ समण संघ, तो वो और ज़्यादा विस्तारित होगा और ज़्यादा बढ़ेगा। तो क्या फ़ायदा होगा उससे? <clears throat> उससे फ़ायदा ये होगा कि हमारे आपस के जो वैमनस्य हैं, जो द्वेष हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। हमारा आपस में जो व्यापार नहीं होता है वो होना शुरू हो जाएगा। हमें जो आपस में एक दूसरे से फ़ायदा नहीं होता सिर्फ इस कारण से कि ये फलाने मत का है, ये फलाने मत का है, वो ख़त्म हो जाएगी। फिर हम एक दूसरे को समण समझ के एक दूसरे का लाभ करेंगे, और वो हो भी रहा है। थोड़ा समय लग रहा है पर हो रहा है, क्योंकि जैसे जैसे हमारे नुकसान हुए हैं वैसे वैसे हमारे फ़ायदे होंगे। कोई जादू का जंतर मंत्र तो है नहीं कि ओम भट्ट किया और सारे सारी चीज़ें टेबल पे आ गई या कोई ऐसा जो वो चिराग का जिन्न होता है कि बस कहा कि मेरे आका क्या चाहिए, यहाँ आका वाका का काम तो है नहीं, पर इतना बताते हैं कि जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे, और जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीत जाएंगे। अभी जी, अभी जुड़ेंगे तो अभी जीत जाएंगे, और हज़ार साल बाद जुड़ेंगे तो हज़ार साल बाद ही जीतेंगे, पर जीतेंगे तभी जब जुड़ेंगे। ये बात बिल्कुल स्पष्ट है, सोने की तरह खरी है, सनातन है, सनंतो है, ये हमेशा है। जब भी जुड़े हैं तभी जीते हैं, और जब टूटे हैं हमेशा हारे हैं। <clears throat> इसलिए संतों का समागम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने संतों के समागम में करना क्या है, <clears throat> ये पहली बार हो रहा है। बाकी सारे लोग सोचते नहीं, विचारते नहीं। हम ये नहीं कहते कि उनकी सोच अलग तरह की है, कम है, ज़्यादा है, पर वो मंच माला पद पोस्ट में लगे रहते हैं। एक संत को इनवाइट करने में गया था आज, उन्होंने कहा जी वहाँ सत्कार वत्कार होगा, कुछ स्वागत वागत तो होगा। मैंने कहा जी हम तो किसी का अपमान करते नहीं, हम तो सबका ही स्वागत स्वागत करते हैं। नहीं कुछ मोमेंटम वगैरह दोगे? मैंने कहा जी संत भी मोमेंटम मांगे तो कैसे काम चलेगा बताओ? संतों को मोमेंटम की जरूरत है क्या? संत तो संत होते हैं, संतों को तो प्यार मिल जाए, सम्मान मिल जाए। अपमान तो कोई संघ में कोई कभी किसी ने किसी का अपमान किया नहीं। संतों को बुलाया है, संत बैठेंगे, पर अप-, महा अपमान की उम्मीद तो सोचो मत संतों, पर आप कुछ खास चीज़ की सोचो तो उसके लिए तो मैं कह नहीं सकता, वो तो संघ डिसाइड करता है। अच्छा खाने में क्या क्या होगा? मैंने कहा गुरुजी खाने में जो पेट भरने के लिए होता है वो सब होगा, आप आओ। तो संतों की जो दिक्कत है, संतों की जो जानकारी है बड़ी अलग अलग तरह की है, बड़े बड़े अलग अलग तरह के एक्सपीरियंस आ रहे हैं, पर हमारे संत हैं, थोड़े बहुत इधर उधर हो सकते हैं, पर हमें सबको साथ बैठाना है, क्योंकि जो परंपराएं, जो मंच, जो माला, जो उनके कपड़े और जो उनके पुरस्कार और जो उनके मोमेंटो और जो उनके सरोपा, ये सब बीमारियां जो उनको डाल दी गई है नेताओं वाली, वो जाने में समय लगेगा उसको, एक साथ नहीं जाने वाली हैं, क्योंकि संत भी नेताओं की तरह हो गए हैं। तालियां, पटके, वाह वाह, जयकारे, ये सब उनको आदत में आ चुके हैं। वो ये भूल गए हैं कि वो संत हैं और ये नेताओं का काम है। तो नेता संत हो गए, संत नेता हो गए, ऐसा काम चल रहा है। और बहुत सारे तो जो संत हैं वो वास्तव में नेता हो गए, सरकारें भी चला रहे हैं, अलग बात है। पर हमें इसमें नहीं पड़ना, हमें इस पचड़े में नहीं पड़ना, हमें तो जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है। तो हमारी जो संगत है, हमारे जो लोग हैं, उनका क्या काम है? पहला काम तो ये है कि ऑलमोस्ट जो Talkatora Stadium की सीट हैं वो पूरी हो चुकी हैं, तो सीटें भर चुकी हैं। नीचे का जो वहाँ, क्योंकि बहुत बड़ा एरिया होता है, वहाँ हम बैठेंगे, संगत बैठेगी, तो उसके लिए ज़्यादा लोग आने चाहिए, क्योंकि उसमें कितने भी लोग बैठ जाओ उसमें जगह की कोई दिक्कत नहीं है। तो लोगों को कहना है कि आप आओ, समण संत समागम बहुत दिनों बाद लग रहा है, छः सात साल बाद एक बार आओ, उससे संतों का हौसला बढ़ता है। आप अपने संत के साथ आओ, अपने लोगों के साथ आओ, आओ आके बैठो, मिलो, देखो।
तो साढ़े तीन सौ रुपये एक व्यक्ति का खर्चा होता है खुद का खाने का, पीने का, बैठने का, उठने का। पर संत का कोई खर्चा नहीं है, संत का वेव ऑफ है, वो संघ देगा। जो लड़के हैं उनका तेईस साल तक के लड़के का दस साल से लेकर तेईस साल तक का एक सौ पचहत्तर रुपये है, और जो बच्चा छोटा है उसका पच्चीस रुपये है। फिर भी आदतें हमारे लोगों की पड़ी हुई हैं। कैसी आदतें पड़ी हुई हैं? लेके भी जाओ, लेके भी आओ, खाना भी खिलाओ, पैसा भी मत लो, नेताओं की आदत है। तो इससे हम लड़ रहे हैं, इससे जूझ रहे हैं, क्योंकि जो हमारा स्वाभिमान है वो गिरता है। जब हम खर्चा नहीं देते हैं तो हमारी आंखें भी नीचे रहती हैं, फिर हम संख्या बल होते हैं खाली। पर कोई बात नहीं, क्योंकि जो संघ है वो सारी स्थिति को समझता है। हम ऐसे लोगों के बीच काम कर रहे हैं जिनको मंच, माला, माइक, भोजन, पैसा और ये सारी चीज़ों की आदत पड़ी हुई है और उनको लगता है वही सत्य है। कई बार बहुत ज़्यादा अड़ना पड़ता है, कई बार लड़ना पड़ता है, कई बार झुकना भी पड़ता है। तो कोई व्यक्ति ऐसा है जो अपना खर्चा नहीं देना चाहता या सच में उसके पास नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको आना चाहिए, क्योंकि आएगा नहीं, देखेगा नहीं तो बदलेगा कैसे, आएगा नहीं, देखेगा नहीं तो सोच कैसे परिवर्तित होगी। आपने बीस बार समझाया पर देख के एक बार में समझ जाता है, तो उसको कहना चाहिए आओ, जो रिश्तेदार है उसको कहना चाहिए चलो, आपके पैसे कोई ना कोई दे देगा। क्योंकि संघ में ये प्रावधान है कि कुछ संघियों ने कहा है कि अगर कोई आता है तो सेपरेशन का नियम है, तो उनके पैसे हमारे खाते में हम ज़्यादा जमा कर देंगे, ज़्यादा लोगों के उसमें से एडजस्ट कर लेना। देने वाले का पता नहीं चलेगा किसको दिया है और लेने वाले को पता नहीं चलेगा किसका लिया है, पर काम हो जाएगा, वो लोग आ जाएंगे। तो ऐसे लोगों की लिस्ट बना लीजिए और लिस्ट बना के अपने किसी जो स्पोक या जो भी जानकारी है उनको दे दीजिए। लिस्ट बनाना क्यों ज़रूरी है? लिस्ट बनाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो दस व्यक्ति आप रिश्तेदार या जो भी हैं जो आएंगे और जो अपना खर्चा नहीं दे रहे हैं, उनका नाम, नंबर, फ़ोन नंबर इसमें आएगा, तो बाद में हिसाब लगाने में अच्छा रहेगा कामयाबी के लिए। उस बात से भी बचना है कि कोई कार्यकर्ता ऐसा जिसको लगे कि अरे यहाँ तो ऐसा बोल दिया है कि भाई दस आदमी आप ले आओ, बेशक वो खर्चा नहीं दे रहे हैं, तो पांच आदमी से खर्चा ले लेता हूँ और दस लिखवा देता हूँ। तो उससे क्या होगा कि हमारा कार्यकर्ता भी खराब हो जाएगा, क्योंकि उसमें गंदगी लग जाएगी। इस गंदगी से तो हम बचे हुए हैं चंदे वाली से। और क्या होगा कि वो झूठ बोलेगा तो उसकी निगाहें झूठी रहेंगी, और जो देने वाले हैं उनको लगेगा कि उन्होंने दिया है, और यहाँ जब उनसे पर्चा भरवा जाएगा, लिखा जाएगा, तो वो कहेंगे भाई आपने दिया नहीं है। बाद में काउंटर चेक होगा तो फिर पकड़ा जाएगा। इसलिए कहीं गलती ना हो, किसी की निगाह ना झुके, इसलिए साफ रहे तो वही लोग एंटर करेंगे जिन लोगों की रिकमेंडेशन आएगी किसी ना किसी स्पोक से या किसी ना किसी की लिस्ट आएगी कि ये मेरे व्यक्ति हैं जो आना चाहते हैं पर ये अपना खर्चा नहीं देना चाहते, तो उनके नाम, नंबर, फ़ोन नंबर बाकी अकाउंट वाले बाद में वेरीफाई करेंगे। इससे व्यवहार ठीक रहेगा, इससे कोई और फिर कोई समझ की जगह वमन ना आ जाए, इसलिए रेफरेंस भी चाहिए, क्योंकि अगर वमन आ गया तो हम कार्यक्रम में दिक्कत हो जाएगी, हमारा पहला नियम टूट जाएगा। तो इसलिए आप उन लोगों से संपर्क करें, उनके नाम ले लें, फ़ोन नंबर ले लें और बता दें।
ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लोग आए आके देखें। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनको लगेगा कार्यक्रम बहुत अच्छा है, उनको लगेगा कि हमें कुछ देना चाहिए अपना खर्चा, तो हो सकता है बाद में दे के भी जाएँ, दे जाएँ ठीक है, नहीं दे जाएँ कोई बात नहीं। अंग्रेजों ने जब चाय स्टार्ट की थी, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा पी जाती है, चाय वो पेय पदार्थ है जो पानी के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा पिया जाता है। तो चाय जब प्रमोट की तो वो चाय की पत्ती चौराहे पर लोगों को पिलाते थे ज़बरदस्ती कि अरे आओ चाय पियो। हमारे लोगों ने कभी चाय देखी नहीं, और साथ ही साथ उसको एक चाय की पुड़िया भी देते थे कि जाओ घर जाके पीना और पी के देखना कैसी है। आज चाय का व्यापार अरबों खरबों का है, सिर्फ उस चाय की पत्ती से स्टार्ट किया जो फ्री में पिलाई और उसके बाद में जो चाय की पत्ती दी। वहाँ वो गलत चीज़ है, हम उसका उदाहरण इसलिए दे रहे हैं आपको क्योंकि ये नहीं कह रहे कि आप चाय पियो या कोई गलत व्यसन में जाओ, इसलिए कि किसी अच्छे काम के लिए अगर कोई आता है और वो आना चाहता है तो उसको ले आना चाहिए। अच्छा काम है, देखेगा तो जुड़ जाएगा, जुड़ेगा तो आगे बढ़ जाएगा। ऐसे कार्यकर्ता निकलते हैं, ऐसे लोग अच्छे बदलते हैं। कोई बदलने की मशीन नहीं है कि इधर से हमने व्यक्ति को निकाला उधर से वो पूरी तरह से ठीक आ गया। सुनेगा साल दो साल छः महीने सुनेगा, कंपेयर करेगा, किसी संगठन से कंपेयर करेगा, बुद्धि खोलेगा, तर्क करेगा, वितर्क करेगा, यहाँ पे आएगा, सवाल जवाब करेगा, तो सारी की सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। तो बहुत सारे कार्यकर्ता आपको मिल जाएंगे। पर आएगा ही नहीं, सुनेगा ही नहीं, देखेगा ही नहीं, तर्क वितर्क ही नहीं करेगा, माहौल नहीं देखेगा, परिवार नहीं देखेगा, परिवार की खुशियाँ नहीं देखेगा, वहाँ देखेगा नहीं कि लोग कितने मस्त होकर काम कर रहे हैं, तो जुड़ेगा कैसे। इसलिए अपने खर्चे से लाइए, खर्चा नहीं दे सकता हो तो संघ के खर्चे से लाइए, संघ का खर्चा नहीं है तो वैसे लाइए, पर लेके आइए, ज़्यादा ज़्यादा लोगों को लेके आइए। ऐसे मौके साल में दो साल में एक आधा बार आते हैं जब इतनी बड़ी संगति लगती है, उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। छोटी छोटी संगति तो हम बहुत लगाते हैं, पर बड़ी संगति में ज़्यादा ऊर्जा पैदा होती है, ज़्यादा ऊर्जा पैदा होती है तो ज़्यादा लोगों में जोश आता है, ज़्यादा जोश आता है तो ज़्यादा काम होता है। वहाँ बहुत सारी चीज़ें होंगी जो बहुत बढ़िया बढ़िया होंगी, इसलिए वहाँ लोगों को आना चाहिए और उसकी बात करनी चाहिए। तो ये समण संत समागम है, इसकी तैयारी जोर जोर से करनी चाहिए और सारी बातें आपको पता है। बहुत सारे लोग आपसे तर्क करेंगे, वितर्क करेंगे, उनके सवाल जवाब देते रहिए। और अगर किसी का कोई सवाल जवाब है तो पूछते रहिए। लोगों को लाने ले जाने में अगर कोई सवाल जवाब आ रहा है बीच में या किसी का कोई प्रश्न आ रहा है तो पूछते रहिए। बहुत तरह के सवाल जवाब आने हैं, उन सारे सवाल जवाबों को यहाँ मिलके हम करेंगे ताकि सब लोग एक से जवाब दें और संत समागम बहुत बढ़िया तरीके से हो। ये संत समागम ऐतिहासिक समागम है। इसके बाद जो आगे काम चलेगा, लोगों को ये ध्यान में आएगा कि हमें अपने संतों को भी जोड़ना चाहिए, उससे बहुत बड़ी ऊर्जा और एनर्जी पैदा होगी, समाज को बहुत फ़ायदा होगा। और यही संत हैं जो आगे जाके कल्याण करेंगे, क्योंकि संतों की जो ताकत होती है उनके अनुयायियों के अनुसार बहुत बड़ी होती है और वो कहीं भी अड़ सकते हैं, लड़ सकते हैं, भिड़ सकते हैं, समाज को बचा के रखते हैं। पहले भी संतों ने बचाया है, फिर संत बचाएंगे। मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई बुरा लगा हो तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.